हेलो। नमस्कार बच्चों, जय हिंद, जय भारत। मैं Sanjay Chauhan, discovery study circle के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ आपका। और हिंदी की नई क्लास के साथ जो वर्णमाला का तीसरा पार्ट है और अंतिम पार्ट है वर्णमाला का आज। इसके बाद हम समास, संधि और वोकैबुलरी स्टार्ट करेंगे। वोकैबुलरी मतलब यह है कि जो आने वाला एग्जाम हमारा लेखपाल का है, हमारे सिर पे खड़ा है, उसमें हिंदी का बहुत कम सिलेबस बच्चों, केवल वोकैबुलरी है। और वोकैबुलरी आपने अगर बढ़िया तरीके से पढ़ ली, बेहतरीन तरीके से, तो 25 के 25 नंबर आपको इसी बोर्ड से मिलेंगे। ध्यान रखिएगा, 25 के 25 नंबर आपको हम इसी बोर्ड से बताएँगे। एक दो हो सकता है कि आपको एक दो तीन क्वेश्चन आपको हो सकता है कुछ थोड़ा अजीब से आ जाए और वो आने तय हैं, लेकिन मैं उनको भी आप अपने अनुभव के आधार पर, हम आपको इतना अनुभव दे देंगे, उनको भी आप सही लगा सकते हो। ठीक है, तो आज वर्णमाला की तीसरी क्लास है, क्योंकि वर्णमाला पढ़े बिना संधि समझ में नहीं आने की। और संधि ध्यान लीजिए, संधि इतनी आसान नहीं होती है। अब विद्यालय की संधि कभी नहीं पूछेगा, ठीक है ना, अकविद्या प्लस आलय, सूर्योदय कभी नहीं पूछेगा, सूर्य प्लस उदय। अब संधि आएगी अक्षोहिणी, अन्योन्याश्रित, ऐसे शब्द आएँगे संधि के लिए। तो इसी वर्णमाला को आगे बढ़ाते हुए आज की कक्षा प्रारंभ करते हैं। प्रयत्न के आधार पर व्यंजन बच्चों आठ प्रकार के होते हैं। हम लोग पढ़ चुके हैं व्यंजनों को, व्यंजन क्या होते हैं। आज हम लोग जो इस टॉपिक में पढ़ेंगे, प्रयत्न यानी प्रयास के आधार पर व्यंजन कितने प्रकार के हैं। दूसरी चीज अयोगवाह पढ़ेंगे, अनुस्वार और विसर्ग जो आते हैं उसमें। उसके अलावा हम लोग जो पढ़ेंगे इसमें जैसे आपका अल्प प्राण, महाप्राण, सघोष, अघोष, इनकी परिभाषा और उदाहरण, ये जरूर याद रखिए बच्चों। मैंने आपको बताया था उदाहरण और परिभाषा, हिंदी में दो ही चीजें इंपॉर्टेंट है, एक उदाहरण और एक उस टॉपिक की परिभाषा। यहां से चलते हैं, प्रयत्न के आधार पर व्यंजन। बच्चों प्रयत्न के आधार पर व्यंजन आठ प्रकार के होते हैं। प्रयत्न मतलब क्या है? देखो उच्चारण काल, प्रयत्न मतलब प्रयत्न प्रयास, जो प्राणवायु बाहर निकलती है वो कैसा कैसा प्रयास करती है बाहर निकलते समय, उसके बारे में यह बात है बच्चों, ध्यान रखिएगा। आठ प्रकार के हैं। पहला है स्पर्श वर्गीय व्यंजन, यानी स्पर्श व्यंजन जो प्राणवायु को स्पर्श करते हुए बाहर निकलते हैं। बहुत हर जगह स्पर्श करेंगे। जो भी आपके ना वर्गीय व्यंजन कितने थे, 25 से, कहां से कहां तक थे बच्चों, क से लेकर मैं तक, क ख ग घ, कौन से थे, मैं तक थे। क से लेकर मैं तक आपके कितने व्यंजन थे बच्चों, ये 25 व्यंजन है। इन्हें क्या बोलते हैं, वर्गीय व्यंजन बोलते हैं। अंतस्थ व्यंजन, जिन व्यंजनों के उच्चारण में प्राणवायु अंदर आ जाती है, लगता है ऐसा अनुभव होता है कि य, र, ल, व रुक जाती है, प्राणवायु अंदर रुक जाती है, अंतः, अंतःस्थ, अंतः रह जाना, अंत मतलब अंतः मतलब क्या, अंदर की ओर, अंतः बोलते ना, अंतस्थ, अंदर की ओर प्राणवायु रुक जाना। ये चार हैं, जानते हैं आप, य, र, ल और व। य का उच्चारण स्थान क्या है बच्चों? तालव्य। र का मूर्धन्य, ल का दंत्य और व का दंतोष्ठ, दंत प्लस ओठ। ऊष्म और संघर्षी व्यंजन, इसकी परिभाषा ये होगी बच्चों, ऊष्म और संघर्षी की ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण में प्राणवायु संघर्ष करती हुई निकले और गर्म वायु उत्पन्न हो, उस मतलब क्या, गर्माहट उत्पन्न हो, गर्म गर्माहट उत्पन्न हो, उससे क्या बोलेंगे बच्चों? ऊष्म व्यंजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ऊष्म व्यंजन और संघर्षी व्यंजन बोलेंगे उसको। ये होते हैं आपके बड़ा सा, पेट पटा सा, छोटा सा और बच्चों है। ये किसमें आते हैं? इस पर संघर्षी में आते हैं। इसमें ऊष्म संघर्षी, इस पर संघर्षी कौन से होंगे बच्चों? इस पर संघर्षी व्यंजन वे होते हैं जो व्यंजन हमारे, जो व्यंजन हमारे कौन से हैं? जैसे आपका जय, वो अपना च वर्ग है, च, छ, जय, झ और अय्या, ये कौन से? इस पर संघर्षी। अनुनासिक प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का जो पांचवा व्यंजन है बच्चों, प्रत्येक वर्ग का जो पांचवा व्यंजन है, कौन सा पांचवा व्यंजन, उसे हम बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं बच्चों नासिक्य व्यंजन। इसे अनुनासिक भी बोलते हैं और नासिक्य भी कहते हैं। नासिक्य, नाक से आने वाली, हिमेश रेशमिया, तेरा तेरा कसम, ये ना नाक से हो जाती है। कौन से? प्रत्येक वर्ग का पांचवा। कै ख ग घ अंग, च छ ज झ अय्या, फिर ट ठ ड ढ अण, फिर त थ द ध न, प फ ब भ म। ये कैसे वर्ण है बच्चों? धंगना, ये अनुनासिक वर्ण है, ये नासिक के वर्ण है, संधि में काम आएंगे। ये भी अनुनासिक नासिक के वर्ण है, ना अंग बोलते हैं इसको, इसको अय्या, अण, न, मैं। कौन से वर्ण है? नासिक के या अनुनासिक। प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण है। चलो बच्चों नेक्स्ट देखते हैं। अर्धस्वर। अर्धस्वर उन्हें कहते हैं बच्चों जिन व्यंजन के उच्चारण में स्वर जैसी ध्वनि बाहर निकलती हो, यानी इस क, ख, ग, घ स्वर जैसी नहीं है, ये, व, ये, व, ए, आ, ई, ये, व, तो स्वर से समानता खाती है। किससे? स्वर से। पर स्वर तो नहीं है ना, है तो क्या? व्यंजन, उच्चारण व्यंजनों का ही है, व्यंजन में शामिल होते हैं। तो क्या हो गई ये? ये अर्ध स्वर हो ये, ये और वह, प्रकंपित और लुंठित। प्रकंपित, प्रकंपन होना, कंपन होना, रे रे, ट बोलिए, ट ट ठ, ट और ठ में, ट और ठ में, ट और ठ में बच्चों कुछ भी नहीं है, ट ठ, कंपन नहीं है, है तो मूर्धा पर कंपन नहीं है। किसमें कंपन? रे रे, रे में जीभ क्या हो रही? ऐसे हो रही। तो कैसा हुआ? प्रकंपित और लुंठित हुआ बच्चों। पार्श्विक, जिस वर्ण या जिस व्यंजन के उच्चारण में प्राणवायु बगल से बाहर निकल जाए, किससे? बगल से। मैंने बच्चों ये बना हुआ किससे? ये बना हुआ पार्श्व शब्द से। किससे बना हुआ? पार्श्व। पार्श्व मतलब होता है किनारा, बगल, पार्श्विक बोलते हैं। पार्श्व मतलब किनारा, बगल। तो ये कौन सा है? ये बच्चों ले ले ले, बीच में गई ले, आवाज ध्वनि बगल से निकलती है। तो ये कौन से हो गए? पार्श्विक। सिर्फ ये याद रखिए, प्रयत्न के आधार पर कितने प्रकार के हैं? आठ प्रकार के हैं। इसमें प्रकंपित यानी लुंठित, अर्धस्वर, प्रकंपित, अर्धस्वर, पार्श्विक, बस तीन याद रखिए, और की आवश्यकता ही नहीं है। ये तीन मैंने आपको इधर ही से लिखे, तीनों की जरूरत है, ये तीनों जरूरी हैं। बाकी उसमें संघर्षी, संघर्षी उसमें की आवश्यकता नहीं है, ये तीनों याद कीजिए आप। चलिए देख लीजिए, अल्प प्राण और महाप्राण। जिन व्यंजन के उच्चारण में प्राणवायु अल्प मात्रा में निकले, कम निकले, अल्प हल्की सी निकले, उन्हें बोलते हैं अल्प प्राण। प्रत्येक वर्ग का पहला, पहला, तीसरा और पांचवा, 135। अल्प मतलब क्या? 135, 135 याद रखिए, 135। यहां एक सौ, अल्प में 135 याद रखिए कि जब अल्प बोलेंगे तो बड़ी संख्या, कैसे याद रखोगे? छोटा बोलो अल्प, बड़ी संख्या, 135। पहला, तीसरा, पांचवा, क्या बच गया बीच में? दूसरा बच गया बीच में, और क्या बच गया? चौथा, वो महाप्राण हो गई। परिभाषा तो यही है, अल्प वायु प्राणवायु बाहर निकले, इसमें अधिक प्राणवायु बाहर निकले। लेकिन एक सौ ये याद कैसे रहेगा? जब अल्प की बात करेंगे तो उल्टा सोचिए, बड़ी संख्या, कौन संख्या? बड़ी। बस एक याद कर लीजिए, अल्प चौबीस बन गया। ये र ल व, ये भी अल्प प्राण है। और ये ये तीनों श और है, ये क्या है बच्चों? ये महाप्राण है। ये कैसे? महाप्राण। महाप्राण समझिए कैसे, इनको याद कैसे याद करोगे? ऊष्मा निकलती है, ऊष्म व्यंजन है। कैसे व्यंजन है? ऊष्म व्यंजन है। ऊष्म व्यंजन है और किससे बुलाते हैं? श श श, ये ऊष्म व्यंजन है। ध्वनि का स्थान क्या सबका? अलग अलग। कौन सा? तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य, काकल वर्ण, यानी कंठ्य वर्ण, ये वाला। तो तीनों क्या हो गए? चारों अलग अलग हो गए बच्चों। कैसे हो गए? महाप्राण हो गए। कैसे हो गए? महाप्राण। ठीक है, चलिए आगे देखिए। सघोष और अघोष वर्ण। सघोष वर्ण और कैसे? अघोष। किसे बोलेंगे सघोष वर्ण? घोष और सघोष एक ही होता है, यानी जिसमें क्या हो? सघोष, जिसकी प्राण वायु, जिसको जब हम कुछ बोलते हैं तो हमारी स्वर तंत्रियों में कंपन ज्यादा हो। प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, तीन सौ पैंतालीस सघोष। कितने वर्ण है? एक, दो, तीन। कितने? एक, दो, तीन, बस तीन से होगी तीन सौ पैंतालीस। जो बच गया कौन सा बच गया? अघोष, पहला, दूसरा। या तो अघोष याद कर लीजिए या सघोष याद कर लीजिए। स, स है ना, स कौन से वर्ग का है हमारा? आप जानते हैं पहले पेट बड़ा स, फिर पेट पटा स और फिर छोटा स। कितने नंबर पे आया? तीसरे नंबर पे आया। कौन सा नंबर है यहाँ? तीसरा नंबर है। ठीक, चौथा कौन सा है? घ, क, ख, ग, घ। घ कौन से आता है? चौथे नंबर पे आता है। याद हो जाएगी। सघोष, स कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पर, तीन। घ कौन से नंबर है? चौथे नंबर पर, पांचवा अपने आप याद हो जाएगा। तीन, चार, पांच। कौन सा बच गया? पहला, दूसरा, याद की याद, कोई समस्या नहीं। ये रह ल और है, ये भी कौन से? सघोष। और सभी स्वर कैसे? सघोष। ये याद रखना, सभी स्वर कैसे? सघोष। क्या बच गया? पहला और दूसरा, और तीनों शय बच गए। ये किसमें आएंगे? अघोष में आएंगे। ये किसमें बच्चों? अघोष में आएंगे। ठीक है, चलिए, ये तो आपके सघोष और अघोष। चलिए अब हम देखते हैं बच्चों अयोगवाह। क्या देखेंगे? अयोगवाह। अयोगवाह कामता प्रसाद गुरु। कामता प्रसाद गुरु एक व्यक्ति हुए, एक लेखक हुए, हिंदी के विद्वान हुए। इन्होंने दो अक्षर, दो वर्ण, ए और विसर्ग को। अनुस्वार वो कहा अयोगवाह, क्यों कहा ये देखिए आप, इसे बोलते हैं अनुस्वार, अनुस्वार नहीं अनुस्वार, इसे बोलते हैं बच्चों विसर्ग। दोनों को स्पष्ट करूंगा अयोगवाह क्यों कहते हैं। देखिए ये अनुस्वार कहलाते हैं बच्चों, ये विसर्ग कहलाते हैं। ये दोनों अयोगवाह कहा, किसने कहा? कामता प्रसाद गुरुजी ने कहा। अब ये हिंदी विद्वान हुए, इनकी बात मान्य होती है। इन्होंने कहा कि ये दोनों वर्ण जो हैं अयोगवाह हैं, कोई इनका योग नहीं है। कैसे नहीं है? एक अनु, मतलब बताऊंगा अभी, एक अनुस्वार और एक विसर्ग। बच्चों जब हम कोई शब्द लिखते हैं, जैसे हमने लिखा एक शब्द कम, कै मैं कम, तो आप देखिए ये शब्द कैसे बना। पहले हमने आधा कै लिखा यानी व्यंजन लिखा, फिर हमने इसमें ए लिखा यानी स्वर लिखा, फिर हमने इसमें आधा मैं लिखा और फिर हमने इसमें ए लिखा। ये वर्ण विच्छेद है बच्चों। क्या है? वर्ण विच्छेद। समझाऊंगा आपको मैं ये भी। आधा कै ए, आधा मैं ए, इस ये व्यंजन के बाद क्या है? स्वर, फिर स्वर के बाद क्या है? व्यंजन, फिर स्वर। एक क्रम होता है कि व्यंजन के बाद हमेशा क्या आएगा? स्वर आएगा। क्या आएगा? स्वर आना चाहिए। व्यंजन के बाद हमेशा क्या आएगा? स्वर आएगा बच्चों। व्यंजन के बाद अगर व्यंजन आता है तो उसे द्वित वर्ण कहते हैं। जैसे ना कल कै आधा च पूरा च, कच्चा, ये आधा क्या बना बच्चों, इस ये आधा ए बना, ये बच्चों आधा च बना, और ये जो चा है लास्ट वाला, ये आधा चा और आ बन गया। तो देखिए ये दोनों व्यंजन क्या हुए? साथ आ गए। जब दो व्यंजन साथ आते हैं तो उसे द्वित वर्ण कहते हैं। कल मैंने आपको बताया था, क्या बोलते हैं उसको बच्चों? उसको द्वित वर्ण बोलते हैं। द्वित वर्ण क्या बोलते हैं? द्वित, जब दो व्यंजन एक साथ आते हैं। ऐसा कम शब्दों में होता है, सब में नहीं होता। लेकिन जैसे ये लिखा मैंने कम, तो इसमें क्या आ रहा? व्यंजन के बाद स्वर, फिर व्यंजन, फिर स्वर। ये मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं, बताऊंगा अभी मैं आपको क्यों बता रहा हूं ये, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं। देखिए मैंने कहा आपको अनुस्वार है, अनुस्वार को हम ऐसे लिखते हैं, जैसे एक शब्द लिखा मैंने आपको, हम्म, आप लिखिए संसार, संसार लिखिए, संवाद लिखिए, पंकज।
ठीक है ना बच्चों? ये देखिए, संसार संसार। इस वर्ण की अगर मैं बात करूँ बच्चों, अगर मैं इस वर्ण की बात करता हूँ तो इस वर्ण में देखिए आप, स के बाद क्या आया? आपने स खोला, फिर अंक का ये ए आया, पर ये क्या है? अब बनाइए अनुस्वार। तो ये अंक का नुक्ता, अंक की बिंदी बिना ए के आएगी कभी, बिना स्वर के आएगी कभी? नहीं, कभी बिना स्वर के नहीं आएगी। एक शब्द होता है नहीं, यहाँ भी बिंदी लगती है, ये अनुस्वार होता है। किस साथ आया ये? ये स्वर के साथ आया। नहीं, नहीं, ई क्या है ना बाद में, नहीं, नाक से आवाज निकली तो ये लगाते हैं बिंदी बाद में, यानी बिना स्वर के कभी नहीं आएगी। कभी देखा आपने केवल आधा न लिखा और बिंदी लगा दी ऊपर, कभी नहीं आएगा। आधा स लिखा, बिंदी लगेगी देखी, कभी नहीं देखी होगी, क्योंकि आधे व्यंजन के ऊपर यानी वर्ण के व्यंजन के ऊपर अनुस्वार आ ही नहीं सकता। अनुस्वार तब भी आएगा, हमेशा स्वर के साथ आएगा। यहाँ ए के साथ है और यहाँ बड़ी ई के साथ है, ठीक ना, ये होगा। तो इसका मतलब ये जब ये और व्यंजन के बाद आ रहा, तो व्यंजन के बाद क्या आता है? अभी हम पढ़ा था कम में स्वर आता है व्यंजन के बाद। जब व्यंजन के बाद स्वर आता है तो यदि व्यंजन के बाद आ रहा है, यहाँ भी, यहाँ भी तो व्यंजन के बाद है, यहाँ भी पै के बाद है, तो व्यंजन के बाद है, तो इसका मतलब अनुस्वार क्या होगा? स्वर होगा। बिल्कुल, जब स्वर के साथ चिपका हुआ है उससे अलग ही नहीं हो रहे भाई साहब। जब दोनों भाई चिपके हुए आपस में तो एक ही तो हुए, बिल्कुल हुए, तो स्वर हो गया। अब सिद्ध करेंगे व्यंजन कैसे। ध्वनि किसकी दे रहा? संसार, न की ध्वनि दी, संसार अनुनासिक वर्ण है, व्यंजन है। संवाद, मैं की ध्वनि दी। पंकज, पंकज न, पंग न, हालाँकि वैसे तो अइया की रही पंग अइया, ठीक है ना, लेकिन ध्वनि व्यंजन की है। यहाँ भी व्यंजन ध्वनि, यहाँ भी व्यंजन की ध्वनि। ध्वनि किसकी है? ये तीनों ध्वनि, ये तीनों ध्वनि बच्चों व्यंजन की है। क्या कोई स्वर ऐसा है जो व्यंजन की ध्वनि देता है? नहीं है। कोई स्वर ऐसा नहीं है जो व्यंजन की ध्वनि देता हो। ये है अनुस्वार। ध्वनि किसकी तरह? व्यंजन की। प्रयोग कैसे हो रहा? स्वर की तरह। यानी अनुस्वार वो होगा जिसका प्रयोग तो कैसे हो बच्चों? स्वर की तरह हो। और जिसकी ध्वनि कैसी हो बच्चों? जिसकी ध्वनि कैसे हो? व्यंजन की तरह हो। यानी ना तो पूर्ण स्वर है और ना ही पूर्ण क्या है, व्यंजन है। ना इस कैटेगरी में आ सकता, ना इस कैटेगरी में आ सकता। तो कामता प्रसाद गुरु ने कहा इसका मतलब इसको जो आप अयोगवाह में रखो, कोई इसका योग नहीं है। ना स्वर में गिनती होगी, ना व्यंजन में गिनती होगी, ना पूरा स्वर है ना पूरा व्यंजन है। तो क्या बन गया बच्चों ये अयोगवाह। कौन सा? अनुस्वार। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अनुस्वार दोबारा सुन लीजिए आप। अनुस्वार <coughs> ऐसा वर्ण होता है जो हमेशा स्वर के साथ आता है, कभी बिना स्वर के प्रयोग नहीं होता और हमेशा व्यंजन के बाद आता है, कभी व्यंजन से पहले नहीं आएगा, यानी हमेशा व्यंजन से पहले नहीं आएगा, बाद में आएगा। हाँ, नुक्ता बीच में आ सकता है, जैसे है ना संवाद, संवाद ये आया है, बीच में आ सकता है कई बार, कि शब्द के बीच में आ सकता है, पर होगा क्या, हमेशा स्वर व्यंजन के बाद आएगा, तो स्वर होना चाहिए। ध्वनि किसकी है? व्यंजन की है, तो ना तो स्वर की कैटेगरी में ना व्यंजन की कैटेगरी में, तो ना स्वर ना व्यंजन, अयोगवाह बन गया। चलिए, ये तो हो गया हमारा कौन सा, ये तो हो गया हमारा ये वाला अनुस्वार। अब हम देखते हैं बच्चों क्या, अब हम देखेंगे विसर्ग। विसर्ग देखते हैं। ये देखिए आप विसर्ग, ये वाले भाई साहब को देख लो। विसर्ग जो होता है वो ये होता है, ये हमेशा बाद में आता है, हमेशा स्वर के साथ आएगा। जैसे ये लिखा हुआ प्रात, अंत लिखा हुआ, ये अस्वर है कि नहीं है दोनों में? जी है, अस्वर है, मैंने बिंदी लगा दी। प्रात है, प्रात है, अंत है, क्या बन गया? अंत है, प्रात है, तो है की आवाज दे रहा, किसकी ध्वनि दे रहा? ध्वनि वही होगी जो अनुस्वार की थी, कि ध्वनि तो व्यंजन की है। प्रयोग हमेशा कैसे होगा? स्वर के साथ होगा, व्यंजन के बाद होगा। कभी देखा ये जब भी होगा, जैसे आप लिखते हो दुख, ये दुख, तो दुख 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 ना, और आपको पता होगा जब दुख का संधि विच्छेद करते हैं तो संधि विच्छेद यही होता है, धु प्लस क, ये विसर्ग लग जाता है, विसर्ग संधि होगी। क्या संधि होगी? विसर्ग संधि। ये ऐसे कैसे रहता है, क्यों रहता है? संधि के नियम पढ़ेंगे बाद में बताऊंगा। तो ये है क्या आवाज देता है यहाँ पे दुख, ठीक ना, ये दुख लिखा हुआ, दुख, क्या लिखा हुआ? दुख, और यहां दुख, ये किसके बाद आया? ऊ के बाद आया। दै में स्वर ए है, फिर कौन सा है? ऊ है। कौन सा है? ऊ ही तो है दै का स्वर। भाई किसकी मात्रा है ये? ऊ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा है। अब ये जो स्वर है, ये ये जो आया विसर्ग, ये इस स्वर के बाद ही तो आया ऊ के, किसके बाद आया ये? ये ऊ के बाद स्वर आया है। जब ऊ के बाद आया है तो स्वर के बाद आया है, यानी व्यंजन के बाद। कभी क्या ये जो ऊ है, अगर ऊ ना होता तो क्या विसर्ग होता? नहीं होता। अगर ऊ ना होता तो द आधा होता, जब द आधा होता तो ये कभी ना होता। कभी देखा लिखा हुआ ये? ये कभी नहीं हो सकता है बच्चों। जब भी होगा स्वर के साथ आएगा, यहां ऊ के साथ है।
ठीक ना, क्या था? उ के साथ, यहाँ ए के साथ है, ठीक ना, प्रातः ए के साथ है, तो हमेशा स्वर के साथ आ रहा, तो क्या होना चाहिए? चलो भाई साहब आप भी इधर आ जाओ, स्वर बन जाओ, बन गया जी। ध्वनि किसकी आपकी? और ये तो गलती होगी, ध्वनि तो है की होगी, तो बस ना स्वर ना व्यंजन, ठीक है ना, ना धोबे कुत्ता घर का ना घाट का, कहाँ रह गया? बीच में अटक गया, ठीक ना, था ना त्रिशंकु, वो बीच में अटक गया, तो अयोगवाह बन गया। तो दोनों त्रिशंकु हैं, क्या है? त्रिशंकु हैं, धोबी कुत्ते हैं, ना घर के ना घाट के, ना स्वर ना व्यंजन, क्या है? अयोगवाह है। नाम किसने दिया? कामता प्रसाद गुरु ने दिया। क्वेश्चन कैसा बनेगा? क्वेश्चन ये बनता है कि किसने कहा अयोगवाह? कामता प्रसाद गुरु ने कहा। उसके बाद किसने क्या कहा, किसने जो है कब स्वर है और कब जो है व्यंजन है, ठीक है, कब स्वर कौन सा क्या है, अयोगवाह हो गया। और ये पूछ सकता है स्वर कि अनुस्वर कौन, अयोगवाह में कौन दो आते हैं? अयोगवाह में एक तो अनुस्वार आता है और एक आता है विसर्ग, ये बहुत पूछता है। एक क्या आता है? विसर्ग आता है, बस दो आते हैं, एक अनुस्वार में एक विसर्ग आता है और एक वो आता है बस, ठीक है बच्चों। ये चीज देखिए आप याद, विसर्ग और अनुस्वार ये दोनों क्या है बच्चों? अयोगवाह है, ठीक है, ये दोनों बच्चों अयोगवाह है, अनुस्वार भी और विसर्ग भी, तो ये हो गया हमारे अयोगवाह, ठीक है बच्चों। अब इसी के साथ हमारा जो varnmala थी वो मुझे लगता है आपकी समझ में आ गई होगी, सब लगभग जितना हो सकता था उतना मैंने बता दिया। अब जो इससे क्वेश्चन आए हुए हैं इस varnmala से, वो मैं आपको अगली क्लास में सारे बताऊंगा। और हम लोग शुरू करेंगे अगली क्लास में ही समास या संधि में से कोई एक शुरू करते हैं, क्योंकि अभी अभी वर्ण पढ़े हैं तो संधि पढ़ते हैं, वर्ण के तुरंत बाद संधि समझ में आएगी आराम से। और लेखपाल वाले विशेष ध्यान दे, जो संधि पढ़ेंगे उसे जरूर पढ़िएगा। जो संधि में आपको ऐसे शब्द लेकर आऊंगा जो आपने जिन शब्दों का उपयोग अपने दैनिक जीवन में कम किया होगा। जब दैनिक जीवन में शब्दों का प्रयोग अक्षोहिणी है, अक्षोहिणी ये तो हमें ये है, यह आपका अन्योन्याश्रित है। इन शब्दों का प्रयोग हम जीवन में कम करते हैं, दैनिक जीवन में। जब दैनिक जीवन में कम प्रयोग करेंगे इनका, तो संधि कैसे होगी, पता नहीं चलने का। जो संधि है दिख रही है वो है नहीं, और जो है वो दिख नहीं रही, तो ऐसे शब्द आएंगे, मृत्युंजय, ठीक ना, इस तरह का स्वैर, ये शब्द आएंगे, इस तरह के शब्द आते हैं। इनका प्रयोग हम कम करते हैं। जिनका प्रयोग जीवन में करते हैं, विद्यालय, भोजनालय, पुस्तकालय, सत्यार्थ इत्यादि, अत्याचार, अनाधिकार, आशीर्वाद, ये सब नहीं आने वाला है। लेखपाल के एग्जाम की बात कर रहा हूं, पेट की बात नहीं कर रहा, लेखपाल के एग्जाम। पेट के पेपर में इस तरह के आ सकता है जो मैंने आपको भी बताई है, लेकिन लेखपाल में ऐसा नहीं आएगा, ये ध्यान रखेगा। तो इस तरह के शब्द मैं आपके सामने लेकर आऊंगा और जो शब्द आपको लेकर आऊंगा वो बहुत सटीक शब्द होंगे, बहुत सही शब्द होंगे और उनसे मिलने का आपके चांस हंड्रेड परसेंट रहेंगे बच्चों। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूं इस क्लास में आपको अच्छा लगा होगा। इस क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए जो बच्चे नए हैं हमारे चैनल पर। जुड़ते रहिए, इस तरह की क्लास मिलेंगे आपको। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।